अब काफ़ी सारे लोग यहाँ पे क्या बोलते हैं कि भाई हम तो अपने उसी डिवाइस में लॉगिन कर रहे हैं, हमारा वही डिवाइस है जो हम पहले यूज़ करते थे और अचानक हमारे अकाउंट पे हमें इस तरीके से देखने को मिलता है, तो आखिर हमें ऐसा क्यों देखने को मिल रहा है, इसका क्या रीज़न है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं यही बताने वाला हूँ कि आप अगर अपने ओल्ड ही डिवाइस को यूज़ कर रहे हो लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे जो आपको 6 digit code या 8 डिजिट का कोड सेंड किया जाता है आपके मोबाइल नंबर पे, वो कोड यहाँ पे आपको नहीं मिलता है, यानी कि रिसीव नहीं होता है आपके नंबर पे या फिर आपकी ईमेल पे। तो ये जो 6 digit code आखिर आपको क्यों रिसीव नहीं होता है, आप अपने उसी डिवाइस को यूज़ कर रहे हो लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे कोड रिसीव नहीं होता है, तो इसका क्या रीज़न है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आपको स्टेप बाय स्टेप देखना है और समझना है। अगर आप ये गलती अपने अकाउंट में करते हो तो आपका भी अकाउंट इस तरीके से ही आपको देखने को मिलेगा और हो सकता है कि आप अपने अकाउंट को कभी भी ओपन ना कर पाओ, क्योंकि ऐसे अकाउंट को ओपन करने के दो तरीके होते हैं। इसके अलावा आप अपने इस अकाउंट को कभी भी ओपन नहीं कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आपको क्या गलती है वो नहीं करनी है और इस अकाउंट को कैसे ओपन करना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना, ये सारी बातें आपको अच्छे से समझनी है। अब देखिए आपका अकाउंट इस तरीके से आपको क्यों देखने को मिलता है, इसका आप रीज़न समझ लीजिए। फिर आपको क्या अपने अकाउंट पे गलती नहीं करनी है वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं स्टार्टिंग से ही अपना जो अकाउंट है वो ओपन कर लेता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे देखिए मेरा अकाउंट आ चुका है और मैं अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पे दोस्तों हमारा जो अकाउंट है वो ओपन हो चुका है और यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब आप अपने अकाउंट को डेली यूज़ करते हो लेकिन अचानक आपका अकाउंट एक दिन आपको इसी तरीके से देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको कोड के लिए बोला जाता है। तो इसका रीज़न क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको 3 लाइन पे क्लिक करना है। 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, फिर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। सारा कुछ आप अच्छे से समझ लीजिए दोस्तों, नहीं तो आप अपने अकाउंट को कभी भी ओपन नहीं कर पाओगे। यहाँ पे आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको फर्स्ट में ही ऑप्शन देखने को मिलता है पर्सनल एंड अकाउंट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे जो सेकंड पे ऑप्शन है कॉन्टैक्ट इन्फो, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। ये दोस्तों यहाँ पे जो मैं आपको बताने वाला हूँ ना, ये सारी बातें आपको अच्छे से समझनी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपके अकाउंट के अंदर जो भी मोबाइल नंबर ऐड होगा वो देखने को मिल जाता है और जो भी ईमेल ऐड होगा वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब होता क्या है कि अचानक आपके अकाउंट पे आपको आपका जो ईमेल है और जो मोबाइल नंबर है दोनों ही रिमूव हो जाते हैं और दोनों पे ही कोड सेंड नहीं किया जाता है। तो आखिर ये क्यों होता है, मैं इसका रीज़न आपको बताने वाला हूँ।
अब देखिए दोस्तों, काफ़ी सारे लोग करते क्या है कि अपने फ़ोन के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने से उनका जो फ़ोन है वो स्लो चलने लगता है और इस चक्कर में वो अपने फ़ोन को रीसेट कर देते हैं। अब रीसेट करने से पहले वो एक गलती करते हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि आपको कभी भी नहीं करनी है, नहीं तो आपके अकाउंट पे इसी तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो काफ़ी सारे लोग अपने फ़ोन को रीसेट कर देते हैं, यानी कि फैक्ट्री रीसेट कर देते हैं। उसके बाद में आपका जो डिवाइस है वो इस तरीके से देखने को मिलता है जैसे कि आपने न्यू डिवाइस लिया हो, जैसे कि न्यू डिवाइस हम परचेज़ करते हैं उसी तरीके से आपको वो देखने को मिलेगा। और जितना भी डाटा होता है, जितना भी फ़ोन के अंदर आपका स्टोरेज होता है वो सारा डिलीट हो जाता है। जब आप अपने डिवाइस को रीसेट कर लेते हो उसके बाद में आप अपने फेसबुक अकाउंट को फिर से लॉगिन करते हो, लेकिन लॉगिन करने पे आपको इस तरीके से कुछ इंटरफेस देखने को मिलता है और यहाँ पे ना तो आपका मोबाइल नंबर देखने को मिलता है, ना ही आपकी ईमेल देखने को मिलती है। तो ये प्रॉब्लम आपको क्यों ना देखने को मिले, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। तो देखिए, जब भी आप अपने स्मार्टफोन को रीसेट करते हो तो आपको हमेशा एक ईमेल या फिर एक मोबाइल नंबर आपको न्यू ऐड करना है अपने अकाउंट में। और उसके बाद में आप अगर रीसेट कर भी देते हो तो होता क्या है कि आपका जो ओल्ड मोबाइल नंबर होता है और जो ओल्ड ईमेल होती है वो ऑटोमेटिक ही रिमूव हो जाती है। ऐसा नहीं है कि हर बार ही रिमूव हो जाती है, कुछ अकाउंट ऐसे होते हैं जहाँ पे ऑटोमेटिक ही रिमूव हो जाती है, लेकिन आपने रिमूव नहीं किया है, आपने डिलीट नहीं किया है और आप अपने उसी डिवाइस में लॉगिन करते हो, लेकिन फिर भी आपका जो मोबाइल नंबर, ईमेल है, दोनों ही रिमूव हो जाते हैं और आपको देखने को नहीं मिलते हैं। तो हमेशा आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि जब भी आप फ़ोन को रीसेट करते हो तो आपको एक ईमेल या एक मोबाइल नंबर न्यू ऐड कर देना है, उसके बाद में आपको रीसेट कर लेना है, या फिर आपका जो भी फेसबुक अकाउंट है आपको किसी अदर डिवाइस के अंदर पहले लॉगिन कर लेना है। जब आप अपने इस डिवाइस को रीसेट करने वाले हो उससे पहले आपको और किसी डिवाइस के अंदर अपने इस अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। अगर आपका अकाउंट लॉगिन नहीं होता है दूसरे डिवाइस में तो आपको एक न्यू ईमेल या न्यू मोबाइल नंबर ऐड करना है, उसके बाद में आपका लॉगिन हो जाएगा। तो ये तो आपको करना है, तभी आप इस प्रॉब्लम से बच पाओगे। अब मान लीजिए कि ये सब कुछ आपको पहले पता ही नहीं था, आपने ऐसा कोई वीडियो ही नहीं देखा था जिसमें आपको ऐसा बताया गया हो कि आपको ऐसे करके रखना है। तो अब आपका ये अकाउंट कैसे ओपन होगा, तो इसे ओपन करने का एक तरीका है जो कि अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको करना क्या है। अब देखिए दोस्तों, फिर से आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना है और जैसे आप अपने अकाउंट में लॉगिन करोगे तो आपका अकाउंट इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, आपको इस अकाउंट को ओपन करने का केवल एक ही तरीका है जो आपको यहाँ पे करना है, तभी आपका अकाउंट ओपन होगा। तो यहाँ पे देखिए आपको बोला जाता है, यहाँ तो आप गेट कोड पे क्लिक कीजिए और आपको कोड मिलेगा, वो कोड इंटर कर पाओगे तभी आपका अकाउंट ओपन होगा। लेकिन यहाँ पे आपका कोई भी मोबाइल या ईमेल देखने को नहीं मिलता है, तो इस ऑप्शन से आपका अकाउंट ओपन होने वाला नहीं है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि जो भी आपका ओल्ड पासवर्ड था, जो भी आपका सही पासवर्ड था, वो यहाँ पे आपको इंटर करना है। अब आपको अच्छे से ठंडे दिमाग से सोचना है कि आपका जो पासवर्ड है वो क्या था। अगर आप अपना सही पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर देते हो तो आपका 110% अकाउंट ओपन हो जाएगा। लेकिन अगर आप अपना सही पासवर्ड इंटर नहीं कर पाते हो तो यहाँ पे आपका अकाउंट ओपन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जो आपके अकाउंट का एक्सेस होता है, जो ईमेल मोबाइल नंबर वो दोनों ही रिमूव हो चुके हैं, तो आप अपने अकाउंट में लॉगिन नहीं कर पाते हो। लेकिन अगर आप अपने इस अकाउंट का सही पासवर्ड एंटर कर देते हो तो आप अपने अकाउंट में लॉगिन कर पाते हो और उसके बाद में आप ईमेल और मोबाइल नंबर दोनों ही ऐड कर पाओगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अब काफ़ी सारे भाई मेरे लोग ऐसे बोलते हैं कि भाई हमने तो अपने उसी डिवाइस में लॉगिन किया है और बस अचानक हम अपने डिवाइस में फिर से लॉगिन करते हैं तो हमें ऐसा ही कुछ देखने को मिलता है। तो देखिए, आप डेली अपने अकाउंट को यूज़ करते हो तो आपको ये प्रॉब्लम कभी भी देखने को नहीं मिलती है। लेकिन अगर आप अपने फ़ोन को रीसेट कर देते हो या फिर आप डिवाइस चेंज करते हो तभी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है और यहाँ पे आपको कोड नहीं मिलता है और यहाँ पे आपका मोबाइल या ईमेल भी आपको देखने को नहीं मिलता है। तो हमेशा आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि जब भी आप फ़ोन को रीसेट करते हो या डिवाइस चेंज करते हो तो आपको ये बातें हमेशा ध्यान में रखनी है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई है। और इस तरीके से आप अपने इस अकाउंट को ओपन भी कर पाओगे अगर आप सही पासवर्ड एंटर कर देते हो। अब दोस्तों यहाँ पे आपका जो ईमेल है और मोबाइल है दोनों पे ही कोड नहीं आपको मिल रहा है और आपने पासवर्ड भी सही डाल के काफ़ी बार ट्राई कर चुके हो और उसके बाद में भी आपका अकाउंट ओपन नहीं हो रहा है, तो आपको एक फेसबुक अकाउंट बनाना है। तो कैसे बनाना है, क्या सही तरीका होता है फेसबुक अकाउंट बनाने का, क्योंकि बाद में आपका फेसबुक अकाउंट ऑटोमेटिक डिसेबल भी हो जाता है। तो सही तरीका क्या है फेसबुक अकाउंट बनाने का, लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक करें और जानें। ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो एक लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।